खातरस में पीड़ित परिवार से मिलने जा रहे वाइनाड से कॉंग्रेस सांसद राहूल गांधी और राग्प्रिय महा सच्छ प्रियंका गांधी वाडरा को रास्ते में ही रोग दिया गया राहूल गांधी को ग्रेट अनॉइडा में हिरासत में लेने के बाद छोड़ दिया गया राहूल गांधी ने पुलिस पर धक्का मुक्की का भी आरोप लगाया हाथरस मामले में उत्तरप्रदेश पुलिस ने दावा किया है कि पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आ गई है लेकिन रिपोर्ट में रेप के सबूत नहीं मिले हैं पीडित की मौत गले में चोट लगने की वजह से हुई हाथरस के जिला अधिकारी प्रवीन कुमार का पीडित के परिवार से बातशीत का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो परिवार से बयान बदलने की बात कह रहे हैं वाइरल वीडियो पर सफाई देते हुए हाथरस के डियम ने कहा कि मैं पीडित परिवार को समझाने गया था हाथरस मामले को लेकर देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं आज दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस की कारेकरताओं ने इंडिया गेट पर प्रदर्शन किया कॉंग्रेस की राश्ट्रिय महासच्य प्रियंका गांधी वाड़रा ने योगी सरकार पर सवाल खड़े किये बीजेपी की तरफ से केंद्रिय मंत्री मुख्तार अबास नकवी ने कॉंग्रेस को घिरा नकवी ने कहा कॉंग्रेस अजमेर पर चुप है लेकिन हाथरस पर बेवज़ा सियासत कर रही है समाजबादी पार्टी के अध्यक्ष खिलेश यादव ने कहा कि योगी सरकार को अपना बचाव करने की बजाए सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जच से मामले की जाच करानी चाहिए शिफसेना ने भी योगी सरकार पर हमला बोला नशीला पदार्थ खिला कर चात्रा से गैंग रेप किया पीडित की अस्पताल से वापस ले जाते समय मौत हो गई इस केस में दो लोगों को गिरफतार किया गया है मध्यप्रदेश के खरगौन में भी गैंग रेप की वारदात हुई आरोप है कि खेट की रखवाली कर रही योवती के पास कुछ लोग पानी पीने के बहाने आया और उसके साथ गैंग रेप किया राजस्तान के अजमेर में एक महिला के साथ गैंग रेप का मामला सामने आया है पीनित की शुकायत पर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है और आरोपियों की तलाश कर रही है बिहार विधान सभा चुनाव के पहले चरण की अधिसूचना अजजारी हो गई पहले चरण में 71 विधान सभा सीटों पर 28 अक्टूबर को वोट डाले जाएंगे बिहार के कुल 243 सीटों पर 3 चरणों में वोट डाले जाएंगे NDA में सीटों के बटवारे को लेकर अभी पेच फसा हुआ है लोग जन्शक्ती पार्टी के अध्यक्ष चिराग पासबान ने आज बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडडा और ग्रीह मंत्री अमिट शाह से मुलाकात की तीनों नेताओं की बैठक में सीट बटवारे पर एक घंटे तक चरचा हुई लेकिन कोई फैसला नहीं हो पाया सूत्रों के मुताबिक 4 अक्टूबर को बीजेपी की केंद्रिय चुनाव समिती की बैठक होगी जिसके बाद बीजेपी अपनी उमीदवारों की घोशुना कर सकती है भारत ने बाबरी ढचा विदवन्स मामले पर पाकिस्तान के दिया बयान पर उसे घेरा है विदेश मंत्राले ने पाकिस्तान पर सवाल उठाते होए का है कि ये फैसला ऐसी दिवस्था के लिए कड़ा हो सकता है विदेश मंत्राले के मताबिक भारत और चीन सैनेस्तर पर अगले राओं की बाचीत को लेकर काम कर रहे है ताकि सैनेकों की जल्द वापसी को लेकर आगे कदम बढ़ाए जा सके